Hi everyone, very good morning to you all. IPL की अभी तक की जो जो बड़ी खबरें आई हैं आपको इस वीडियो में वो सारी मिल जाएगी। ज़्यादा बड़ा ये वीडियो होगा नहीं, छोटा सा वीडियो रहेगा, लेकिन खबरें आपको पूरी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहली खबर के साथ। अब जिन लोगों ने कल का मैच नहीं देखा उनके लिए एक खबर, चेन्नई और rcb के बीच में ये मुकाबला था जिसको चेन्नई ने आसानी से अपने नाम कर लिया। छः विकेट से इस मैच में सीएसके को जीत मिली है और rcb को दूसरी हार का सामना करना पड़ा है। ये ipl 2021 का जो सेकंड सीज़न आप एक तरह से बोलेंगे उसमें अब लगातार दो हार rcb की हो चुकी है। अब जीत तो मिल गई सीएसके को, लेकिन धोनी को एक बड़ी चिंता थी और वो चिंता थी ड्यू फैक्टर की। धोनी ने बताया कि जब पिछली बार यहाँ पर खेले थे तो ड्यू फैक्टर आ गई थी, जिससे गेंदबाजों को बॉल ग्रिप करने में परेशानी होती है और शारजा का मैदान अपने आप में छोटा मैदान भी है, तो बल्लेबाजों के लिए यहाँ पे और ज़्यादा मदद हो जाती है क्योंकि यहाँ चौकों से ज़्यादा तो छक्के लगते हैं। तो इस वजह से धोनी को ड्यू फैक्टर की चिंता थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और धोनी ने बोला कि जो भी हमारे गेंदबाज थे उन्होंने अच्छा एग्जीक्यूट किया प्लान को और एक अच्छा कमबैक उन्होंने किया, क्योंकि ग्यारह ओवर आप देखेंगे तो ग्यारह ओवर में सौ रन इनके हो चुके थे rcb के, लेकिन उसके बाद के नौ ओवर जो थे उसमें सिर्फ पचपन रन के आसपास इनके अब आए थे। तो ऐसे में आर सी एस के की तरफ से एक अच्छा कमबैक रहा। उसके बाद धोनी ने एक और चीज़ बताई और उन्होंने बताया कि ब्रेवो और उनके बीच में खासुनी होती रहती है। अब धोनी और ब्रेवो दोनों ही सीनियर हैं सीएसके की टीम में, धोनी कप्तान हैं और ब्रेवो इतने सीनियर प्लेयर होने के बावजूद भी जो कहा सुनी होती है उसकी वजह भी धोनी ने बताई। धोनी ने कहा कि ब्रेवो बहुत ज़्यादा स्लोअर गेंद का इस्तेमाल करते हैं, तो उनको इस टॉपिक पे कहा सुनी होती रहती है कि भैया स्लोअर बॉल डालनी है या नहीं डालनी है। अब धोनी चाहते हैं कि, धोनी ने एक सजेशन भी दिया ब्रेवो को। धोनी ने बोला कि आप छः की छः बॉलें अलग तरह से डालें, ऐसा ना हो कि आप सारी ही स्लोअर बॉल डालें या फिर आप सारी ही तेज़ गेंदबाजी डालें, तेज़ गेंदबाजी करें, तेज़ गेंदें फेंकें। उन्होंने बोला कि आप छः की छः गेंदें वैरायटी वाली फेंकें, छः की छः गेंदें आपकी एकदम अलग होनी चाहिए, जिससे कि जो बल्लेबाज हैं वो आप अंदाज़ा ना लगा पाएँ कि आप किस तरह की गेंदबाजी करने जा रहे हैं, क्योंकि आजकल वीडियो एनालिसिस वगैरह सब कुछ होता है और सारी टीम्स को अच्छे से पता रहता है कि किस बल्लेबाज की या किस गेंदबाज की क्या काबिलियत है, क्या उसकी स्ट्रेंथ है, क्या उसकी वीकनेस है। तो इस वजह से धोनी ने यह बात कही। उन्होंने बताया कि इस बात को लेकर के स्लोअर बॉल डालनी है या नहीं डालनी, इसको लेकर के दोनों के बीच में झगड़ा होता रहता है और धोनी ने यह बात बताई थी मैच ख़त्म होने के बाद। उसके बाद विराट कोहली, क्योंकि rcb को हार मिली है तो फिर विराट कोहली से पूछा गया इस हार के बारे में, तो उन्होंने बोला कि पंद्रह बीस रन हम कम बना पाए, अगर एक सौ पचहत्तर रन हम बोर्ड पर लगा देते तो ये जो पिच थी इस पर ये एक विनिंग टोटल होता है, क्योंकि पिच बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है। और धोनी ने भी इस बात को एक्सेप्ट किया था कि शारजाह का जो मैदान है तीनों वेन्यूज़ में सबसे ज़्यादा जो स्लो पिच है वो यहीं की देखी जाती है। तो ये धोनी की तरफ से एक स्टेटमेंट था और विराट कोहली ने हार की जो वजह बताई वो कम स्कोर उन्होंने बताया, जो उनकी टीम 15-20 रन शॉर्ट रह गई। उसके बाद में उन्होंने एक और चीज़ बोली, उन्होंने बोला कि जब हमारी टीम गेंदबाजी के लिए आई थी तो ये शुरुआत के 5-6 ओवर थे, उसमें अच्छी गेंदबाजी हमारी टीम की तरफ से नहीं हुई थी और वो एक बड़ी वजह रही सीएसके के बल्लेबाज सेट हो गए। हालांकि पिच और ज़्यादा स्लो डाउन हो चुकी थी सेकेंड इनिंग में, लेकिन उसके बावजूद उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए rcb के गेंदबाज, विराट कोहली का ऐसा मानना है। उसके बाद में एक और खबर, और वो है सनराइजर्स हैदराबाद से जुड़ी हुई। अब सनराइजर्स हैदराबाद ने टी नटराजन का रिप्लेसमेंट घोषित किया है। टी नटराजन को कोविड हुआ था, जिसकी वजह से वो इस ipl सत्र में आपको नहीं दिखाई देंगे और उनका जो रिप्लेसमेंट घोषित किया है वो है उमरान मलिक। अब उमरान मलिक जो हैं वो जम्मू कश्मीर से आते हैं, ज़्यादा कुछ लंबा उनका करियर रहा नहीं है, लेकिन SRH के साथ में वो एज अ नेट बॉलर जुड़े हुए थे और अब उनको टीम में शामिल कर लिया है। आज मुकाबला भी है SRH का, तो देखते हैं किस तरह से चीज़ें होती है, क्या उनको खेलने का मौका मिलता है या नहीं। अब, अ, जो आज क्योंकि सैटरडे है, वीकेंड है, तो आज डबल हेडर मुकाबले होने हैं। डबल हेडर मुकाबले में पहला मुकाबला जो रहेगा वो डीसी वर्सेस आरआर, यानी कि दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस राजस्थान रॉयल्स, जो कि 3:30 बजे शुरू होगा। और दूसरा मुकाबला जो रहेगा वो पंजाब वर्सेस हैदराबाद रहेगा। अब दोनों मैचेस के लिए आप अपनी टीम सभी से रेडी कर लीजिएगा, बल्लेबाजी पर अपनी टीम बनाइए और आपको बहुत ज़्यादा अच्छा एक चांस मिलता है। अगर आप पहली पारी की टीम बनाते हैं, उसमें आप जो अब पूरे मैच के लिए जो आप टीम बनाते हैं, आपको लगता है कि यार आपके कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं चले, आपके प्लेयर्स अच्छे नहीं चले, तो कोई बात नहीं, सेकंड इनिंग की टीम आप दोबारा बना लीजिए। पिच को एनालाइज करके कौन से गेंदबाज चल सकते हैं, कौन से बल्लेबाज चल सकते हैं, इस चीज़ को सोच के अगर आप अच्छी सी टीम अपनी बना लेंगे तो जो आपको लॉस हुआ होगा पहली टीम बनाने के बाद वो रिकवर यहाँ पर हो सकता है। तो एक छोटी सी टिप थी, इसका आप लोग I hope ध्यान रखते होंगे। अगर नहीं रखते तो प्लीज़ आप इस चीज़ को कंसिडर ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद अगली खबर जो कि लास्ट खबर है हमारे सेगमेंट की, India versus Australia women's team का जो मैच चल रहा है, वो चल रहा था, उसमें वुमेंस टीम ऑस्ट्रेलिया की जो थी उनको जीत मिली है। 5 विकेट्स उन्होंने इस मैच को अपने नाम किया है और इसके साथ ही जो सीरीज़ थी 3 मैच की वो दो, अ, शून्य से उसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो आगे चल रही है। तो खबरें अभी तक की जो भी थी, लेटेस्ट न्यूज़ जो भी कुछ आई थी वो मैंने आपको बताई। हर रोज़ ही आपको वीडियो मिलता रहेगा, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो, साथ में आप कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।